हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Aj Medicines में। मैं हूं आपका दोस्त अजीत। आज मैं आप लोगों को Manforce mouth dissolving thin strip के बारे में बताऊंगा। इसे कैसे इस्तेमाल करना होता है, करने से कितनी देर पहले इसे इस्तेमाल करें और क्या इसके फ़ायदे हैं और क्या इसके नुकसान देखने को मिलते हैं। साथ साथ हम ये भी जानेंगे कि इसका असर कितनी देर तक रहता है। ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलेगी। तो अगर आप इस चैनल पर नए हो तो वीडियो कर लो लाइक, चैनल को कर लो सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल जरूर कर दें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं मेडिसिन से रिलेटेड तो वो आप तक नोटिफिकेशन के द्वारा जल्द पहुंच जाए। तो चलिए देर नहीं करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखें ताकि आप कोई भी जानकारी मिस ना कर सको। Manforce mouth dissolving thin strip एक एलोपैथिक स्ट्रिप है जो कि बिना प्रिस्क्रिप्शन के आपको हर मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। यह एक बॉक्स की पैकिंग में आता है और इस बॉक्स में सात स्ट्रिप होती हैं और इस सात स्ट्रिप का जो प्राइस है वो है दो सौ अस्सी रुपये यानी टू हंड्रेड एटी रुपीज़ ओनली। इसकी एक स्ट्रिप आपको चालीस रुपये में मिलती है। कंपनी इसे बनाती है मैनकाइंड फार्मा और कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है सिल्डेनाफिल पचास एम जी पर स्ट्रिप। अब मैं आपको बताता हूं कि इससे फ़ायदा क्या होता है। तो दोस्तों, इससे फ़ायदा ये होता है, जिन लोगों को बहुत जल्दी डिस्चार्ज होने की प्रॉब्लम है, उनकी टाइमिंग बहुत ज़्यादा कम है, उसको ये बढ़ाता है टाइमिंग को। आप पहले से ज़्यादा टाइमिंग तक कर पाओगे, ये इसका फ़ायदा देखा जाता है। अब हम जानते हैं कि इसे यूज़ कैसे करना होता है। तो देखिए, इसे यूज़ करना बहुत ही सिंपल है। बहुत लोग लेकिन गलती करते हैं, बहुत लोगों को नहीं पता होता है कि कैसे यूज़ करना है। कुछ लोग इसे खा जाते हैं, कुछ लोग कंफ्यूज होते हैं कि जीभ के नीचे रखना है कि जीभ के ऊपर रखना है। तो इसे आपको जीभ के ऊपर रखना होता है। और रखना कब होता है? करने से 10 से 15 मिनट पहले। आप 10 से 15 मिनट पहले इसे जीभ के ऊपर वाले हिस्से पे रख लीजिए। उसके बाद आप 10 से 15 मिनट बाद कर सकते हैं, आपकी टाइमिंग बहुत हद तक बढ़ जाएगी। अब हम जानते हैं कि इसे यूज़ किन्हें नहीं करना है। 16 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए ये नहीं है, तो इससे दूरी बना के रखें। और इसके नुकसान क्या देखने को मिलते हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ। जब आप इस स्ट्रिप को लेते हो और लेने के बाद आपको सिर में तेज दर्द होने लगे तो समझ लीजिए कि आपको ये सूट नहीं हो रहा, या फिर आपको धुंधला दिखाई देने लगे तो भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा है। या फिर कई लोगों के चेहरे पे, गर्दन पे, कान के पीछे, कान पे बहुत ज़्यादा गर्माहट महसूस होती है। तो ऐसी कंडीशन में भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा, या फिर आपको दस्त जैसी प्रॉब्लम देखने को मिले तो भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा, या फिर आपको उल्टी सा मन या उल्टी होने लगे तो भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा है। और जब ये सूट ना हो तो इसे दोबारा यूज़ ना करें और आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से एक बार मिल सकते हैं। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलूंगा एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, नमस्कार।